लोकसभा चुनाव के बाद पहली बार आज कांग्रेस कार्य समिति की बैठक होगी। बैठक में कांग्रेस चुनाव नतीजों की समीक्षा करेगी, साथ ही भविष्य की रणनीति पर भी मंथन होगा। जानकारी के मुताबिक ये बैठक होटल अशोक में आज सुबह ग्यारह बजे से शुरू हो गई है। इसमें पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा सहित पार्टी के कई अन्य शीर्ष नेता भी शामिल हैं। सीडब्ल्यूसी बैठक से पहले कांग्रेस नेता गौरव गोगोई ने कहा था, हम सी हम सीडब्ल्यूसी बैठक में सारे विषय पर चर्चा करेंगे। राहुल गांधी ने जनता का विषय हमेशा उठाया है। अगर आप उत्तर प्रदेश के वोटिंग पर नजर डालें तो प्रदेश के लोगों ने नरेंद्र मोदी जी को नकारा है। रायबरेली का मार्जिन वाराणसी के मार्जिन से ज़्यादा है, इसलिए नरेंद्र मोदी पाँच साल तक पीएम नहीं रहेंगे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को नेता प्रतिपक्ष बनाना चाहिए कि सवाल पर पूछे जाने पर तिरुवनंतपुरम लोकसभा सीट से कांग्रेस के विजयी उम्मीदवार शशि थरूर ने कहा है कि उन्हें ये जिम्मेदारी स्वीकार करनी चाहिए। कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी का कहना है कि चुनाव के बाद हमारी कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक होती है और स्थिति का विश्लेषण करती है। राहुल गांधी का यह पांचवा कार्यकाल है, वह एक वरिष्ठ इंसान है, उन्हें संसदीय दल का नेता होना चाहिए। कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी का यह भी कहना था कि वे नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू पर निर्भर करते हैं और आप देखिएगा कि कुछ दिनों में उनकी सरकार ऐसी गिरेगी कि जहां बची कुची है वहां भी चलने लायक नहीं रह पाएगी। महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा है कि महाराष्ट्र में भाजपा का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और देश की सरकार का काउंटडाउन भी लगभग शुरू हो चुका है। महाराष्ट्र की जनता की पूरी कोशिश है कि ऐसी तानाशाह सरकार देश में ना हो। दिल्ली में कांग्रेस कार्य समिति की विस्तारित बैठक भी शुरू हो गई है। सीडब्ल्यूसी बैठक पर मध्य प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जितेंद्र जीतू पटवारी का कहना है कि पूरे देश में नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ एक जनादेश मिला है। स्वाभाविक रूप से कांग्रेस की सीट डबल हुई है। नरेंद्र मोदी 400 पार की बात करते थे और 200 के आसपास ही उनकी पार्टी सिमट गई है। आज कांग्रेस पार्टी की महत्वपूर्ण बैठक है। चुनाव के हार और जीत की समीक्षा होनी बहुत ज़रूरी है और जहां से हम जीते हैं उसका प्रोत्साहन भी होना चाहिए। कांग्रेस संसदीय दल के अध्यक्ष सोनिया गांधी और कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे भी सीडब्ल्यूसी बैठक के लिए पहुंचे हैं।